नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सामान्य हिंदी के सौ से ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्नों को। मुझे उम्मीद ही नहीं, पूरा विश्वास भी है कि आप वीडियो को अंत तक जरूर से देखेंगे। दोस्तों, आप सभी को पता है कि आठ दिसंबर यानी कि दोस्तों कल को पुलिस कांस्टेबल के दोस्तों एडमिट कार्ड जारी होने वाले हैं। इसमें दोस्तों आपको पता लग जाएगा कि आपका सेंटर यहाँ है और ये तो खैर आपको पहले से ही पता है कि परीक्षा जो है ग्यारह से लेकर एक बजे के बीच में होने वाली है। आराम से दोस्तों आप पहुँच सकते हैं आप सेंटर। अगर आपका सेंटर दोस्तों घर से अगर दो तीन घंटे का अगर रास्ता भी है तब भी दोस्तों आप पहुँच सकते हैं आराम से। बाकी अगर पहले दोस्तों आप पहले दिन ही सेंटर पर जाना चाहें तो वो बहुत बढ़िया है, अगर आपके कोई वहाँ रहने वाले हैं या फिर इस तरह से देख लीजिएगा। तो खैर दोस्तों ये तो बात की बात है। तो अभी दोस्तों इस बीच में आपको क्या करना है कि ज़्यादा दोस्तों आपको अब नया तो ज़्यादा नहीं पढ़ना, लेकिन दोस्तों वो चीज़ें आपको ज़रूर से करनी है। जैसे आपने दोस्तों कंप्यूटर नहीं पढ़ा है या दोस्तों कोई चीज़ आपको लग रही है कि हाँ कि इस तो यहाँ से प्रश्न आ सकता है, तो दोस्तों उसे आपको दोस्तों इस बीच आपको ऐसा करना है कि एक एक नंबर आप जैसे दोस्तों कुछ नंबर आप बढ़ाने की दोस्तों ट्रिक अपनी तरफ से आजमा सकते हैं। ज़्यादा दोस्तों नया तो नहीं पढ़ना, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ आपको जरूर करनी है जिससे आपको दोस्तों एग्जाम में फ़ायदा हो। जैसे दोस्तों आपने अभी तक कंप्यूटर बिल्कुल नहीं पढ़ा है तो दोस्तों आप कुछ कुछ चीज़ें दोस्तों कंप्यूटर की भी जरूर से देख सकते हैं। दोस्तों प्रश्न वहाँ से आना है, आपको पता है कि प्रश्न वहाँ से आएगा ही आएगा। तो कुछ चीज़ें दोस्तों जैसे आपको लग रहा है कि रीजनिंग का आपने ये वाला टॉपिक नहीं पढ़ा, जैसे कैलेंडर नहीं पढ़ा या जो भी है, तो उसे दोस्तों आप देख सकते हैं। अगर कुछ वीडियो देख लेंगे तो काम हो जाता है, यूट्यूब पर हज़ारों चैनल है तो आप देख सकते हैं। दोस्तों इस बीच आपको नया ज़्यादा नहीं पढ़ना है, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर से करनी है जिससे दोस्तों आपको वहाँ पर एग्जाम में फ़ायदा मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, जो शब्द संज्ञा की विशेषता बताते हैं, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उसे दोस्तों कहते हैं हम विशेषण। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, अधोलिखित में कौन सा युग्म विशेषण नहीं है? विशेषण दोस्तों किसे कहते हैं, अभी हमने देख लिया है, जो संज्ञा शब्द की विशेषता बताते हैं उसे कहते हैं विशेषण। तो इसमें दोस्तों कौन सा विशेषण नहीं है? दोस्तों हरा पीला, दोस्तों जैसे कपड़े का रंग दोस्तों कैसा है, हरा है दोस्तों विशेषण है, हरा भी है पीला भी विशेषण है, छोटा बड़ा दोस्तों ये भी विशेषता ही है, दो तीन दोस्तों ये भी विशेषण ही है, और राम लक्ष्मण दोस्तों ये यहाँ पर विशेषण नहीं दोस्तों ये है संज्ञा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ये आपको दोस्तों बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, राम खाता होगा किस काल का उदाहरण? दोस्तों राम खाता होगा दोस्तों सामान्य भविष्य, दोस्तों भविष्य तो आएगा नहीं क्योंकि राम खाता होगा तो ये संदिग्ध भविष्य दोस्तों ये नहीं होगा। संदिग्ध भूत, अब भूत में दोस्तों कोई बीत तो नहीं गया है, राम खाता होगा दोस्तों ये हो जाएगा संदिग्ध वर्तमान हो जाएगा इसका सही उत्तर। दोस्तों ऑप्शन की मदद से भी दोस्तों आप सही उत्तर पर आसानी से पहुंच सकते हैं। अगला प्रश्न है, संभव है यह है किस यह वाक्य किस काल में संभव है? संभव है वर्तमान काल, भूतकाल दोस्तों नहीं होगा, पूर्ण भूतकाल ये भी कतई नहीं होगा। संभव है कि वो कल को आएगा, तो संभव है दोस्तों वो कल को आएगा दोस्तों, ये संभाव्य भविष्य हो जाएगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, लेख लिखा गया, लेख लिखा गया दोस्तों भाववाच्य नहीं होगा, भाववाच्य में नकारात्मकता रहती है और भाव की प्रधानता रहती है, कृतवाच्य या फिर कर्मवाच्य। दोस्तों इसमें सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा लेख लिखा गया, ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा कृतवाच्य ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों प्रश्नों की संख्या ज्यादा है, जबरदस्त प्रैक्टिस आपकी होने वाली है। ये प्रश्न दोस्तों किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं। तो अगला प्रश्न है, अंत तक बने रहिएगा। जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक आदि के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता वो दोस्तों क्या कहलाते हैं? अव्यय कहलाते हैं। सीधे सीधे याद रखिएगा, कई बार हम देख चुके हैं, जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक आदि के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता दोस्तों उसे कहते हैं अव्यय, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा जबरदस्त प्रश्न है दोस्तों, आजकल इस तरह की परिभाषा भी पूछी जाती है। जिन शब्दों का प्रयोग वाच्य को श्रव्य भावार्थ और बल प्रदान करने के लिए होता है लेकिन वाक्य के अंग नहीं होते दोस्तों वो क्या कहलाते हैं यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों, वो कहलाते हैं निपात। अतिरिक्त बल देने के लिए दोस्तों ये इनका प्रयोग किया जाता है निपात का, तो ये आपको याद रखना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, निगुण में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है? दोस्तों निगुण में परि कहाँ से आ जाएगा? देखिए ये तो होगा नहीं। अनु, इसमें आपको लग रहा है कि अनु, इस शब्द में आपको मिला अनु, कतई नहीं मिला। नी या फिर निर, तो इन दोनों में दोस्तों ये दो ऑप्शन तो आपके चले गए, किसी काम के नहीं है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों निगुण में दोस्तों कौन सा उपसर्ग है, तो नी हो जाएगा इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों इस तरह से भी आप सही उत्तर पर पहुंच सकते हैं। देखिए ये आपके कोई काम के नहीं ऑप्शन, तो ऑप्शन दोस्तों हटाएंगे दोस्तों आपको जरूर से सत्तर क्वेश्चन दोस्तों आप अगर आप कर लेते हैं उसके बाद भी दोस्तों आपको जरूर से इस तरह से प्रश्नों के साथ खेलना है। थोड़ा इसको दोस्तों बढ़ेगा वहां पर आपका आठ दस प्रश्नों पर दोस्तों, तब भी आपको खेलना है। उसके बाद अगला प्रश्न है, आमरण शब्द के प्रारंभ में लगे आ को व्याकरण की दृष्टि से क्या कहते हैं? दोस्तों जो आ लगा है आमरण के प्रारंभ में लगे आ को व्याकरण की दृष्टि से दोस्तों क्या कहते हैं? तो इसे कहेंगे उपसर्ग। आमरण दोस्तों कौन सा उपसर्ग है? तो आ उपसर्ग है, तो बिल्कुल आसान है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, प्रामाणिक शब्द के मूल शब्द और प्रत्यय का सही अलगाव है। सबसे पहले दोस्तों जो ये प्रामाणिक है दोस्तों, कई अभ्यर्थी क्या करेंगे, प्रामाणिक इस तरह से शुद्ध होता है कहेंगे, लेकिन दोस्तों ये नहीं होता है। दोस्तों ये शुद्ध वर्तनी नहीं है, ये गलत है। जैसे दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है इसी तरह से होता है। वर्तनी में भी आपको याद रखना है, अगर होगा तो आपको याद रखना है, वर्तनी में आ सकता है कि चार शब्द दे दिए, इनमें से कौन सा शुद्ध नहीं है या कौन सा शुद्ध है।
तो परमाणिक दोस्तों इसी तरह से लिखा जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों इसमें मूल शब्द भी आपको बताना है और प्रत्यय भी आपको बताना है। परमा हटा दीजिए, परमा नहीं होगा, परमाणी भी कतई नहीं होगा, परमार्धनिक या फिर पराधनमाणिक। दोस्तों पराधनमाणिक इतना लंबा नहीं होगा, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, परमार्धनिक, ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों ऑप्शन के माध्यम से भी आप सही उत्तर पर पहुंच सकते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा देशज प्रत्यय का उदाहरण नहीं है? दोस्तों देशज प्रत्यय का उदाहरण कौन सा नहीं है? फर्राटादार, फराटा दोस्तों बिल्कुल है, फराटा कैसा दौड़ता है? बिल्कुल फराटा दौड़ता है। अड़ियल दोस्तों, अड़ियल, घुमक्कड़, अक्कड़ दोस्तों ये सभी हैं। दोस्तों यहाँ पर उच्चतर नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर। उच्चतर, उच्चतम, उच्चतर दोस्तों ये उच्चतर नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, आचार्यों ने कहा है कि अहिंसा ही परम धर्म है, संरचना के आधार पर वाक्य का भेद बताएं। दोस्तों इसे भी हम देख चुके हैं कई बार कि दोस्तों जहां पर आ गया सीधे सीधे दोस्तों मिश्र वाक्य आपको कर देना है। आचार्यों ने कहा कि अहिंसा ही परमो धर्म, दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा मिश्र वाक्य, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर हमारा, रचना के आधार पर वाक्य के भेद हैं। दोस्तों इसे भी हम कई बार देख चुके हैं। तो रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद हैं? दोस्तों तीन भेद हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। तो अगला प्रश्न है, शायद आज रोशनी गुल हो जाए, शायद आज रोशनी गुल हो जाए और सिनेमा ना हो, वाक्य में अर्थ की दृष्टि से वाक्य भेद होगा। दोस्तों अर्थ के आधार पर दोस्तों वाक्य के आठ भेद होते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों एक विधान दोस्तों नहीं है, संकेत भी दोस्तों नहीं दे रहा है, या इच्छा है कि ऐसा हो जाए दोस्तों ऐसा भी नहीं है। दोस्तों संदेहवाचक हो जाएगा इसका सही उत्तर, शायद आज रोशनी गुल हो जाए और सिनेमा ना हो, ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। दोस्तों ये चार ऑप्शनों में से आपको बताना है, एक दोस्तों इसमें जो है शुद्ध वाक्य और तीन दोस्तों इसमें अशुद्ध वाक्य हैं। जंक फूड से मोटापा बढ़ती है, दोस्तों मोटापा जो है पुल्लिंग है तो मोटापा क्या है, बढ़ता है। हरा पेड़ ऑक्सीजन देते हैं, हरा दोस्तों नहीं, हरे पेड़ ऑक्सीजन देते हैं, तो ये भी गलत है। मेरे घर में तुम्हारी स्वागत है, दोस्तों चाहे लड़का हो या लड़की हो तो मेरे घर में तुम्हारा स्वागत है कहेंगे, तुम्हारी दोस्तों ये नहीं कहेंगे, तो ये भी गलत है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सीधी लकीर खींचना बहुत कठिन है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर हमारा, इसमें भी आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है। दोस्तों यहाँ पर अब तीन वाक्य जो है शुद्ध रहेंगे और एक वाक्य दोस्तों जो रहेगा वो अशुद्ध रहेगा। कवि ने संपादक को एक कविता भेजी, दोस्तों अभी तक तो ये सही लग रहा है। अध्यापका ने शिष्य से प्रश्न पूछा, बच्चे ने कहा था पर आपने नहीं सुना। तो बच्चे की सुना करो। तो बच्चे ने कहा था पर आपने नहीं सुना। अमित ने जेब से दस रुपए का नोट निकाला। दोस्तों ये भी सही लग रहा है, डी वाला भी, सी वाला भी सही लग रहा है। अध्यापका, दोस्तों या तो अध्यापक होना चाहिए था या फिर अध्यापिका होना चाहिए था। तो अध्यापक ने शिष्य से प्रश्न पूछा दोस्तों तभी सही होता, अध्यापका हो गया यहाँ पर। तो इसको ये दोस्तों शुद्ध हो जाएगा, अध्यापक ने शिष्य से प्रश्न पूछा या फिर अध्यापिका होना चाहिए था। दोस्तों ये थोड़ा गलत है, इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी बोली पूर्वी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती? दोस्तों कई बार हम देख चुके हैं ए बी सी, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी। दोस्तों मगही नहीं होगा दोस्तों, ये बिहारी में आएगा, एम एम बी। दोस्तों ये मैथिली, मगही और भोजपुरी दोस्तों ये बिहारी हिंदी की बोलियां हैं। और पश्चिमी हिंदी की दोस्तों जो बोलियां हैं वो है कब कब है, ये ट्रिक है, कब कब है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, सूरदास ने किस भाषा में सूर सागर की रचना की? दोस्तों सूर सागर किसका है? सूरदास की रचना है। दोस्तों किस भाषा में की है? दोस्तों ये की है ऑप्शन नंबर बी, ब्रिज भाषा में। तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, खड़ी बोली का दूसरा नाम है। तो खड़ी बोली का दोस्तों जो दूसरा नाम है यह है दोस्तों कौरवी, और कौरवी दोस्तों नाम दिया था राहुल सांकृत्यायन ने। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा खड़ी बोली का दूसरा नाम है तो कौरवी। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, तुलसी कृत कवितावली, विनय पत्रिका, गीतावली की भाषा क्या है? दोस्तों वीडियो परीक्षा में पूछा गया कि विनय पत्रिका की भाषा क्या है। पहली बात दोस्तों ये जो रचना है जैसे कवितावली है, विनय पत्रिका है, गीतावली है, रामचरितमानस है, दोहावली, रामलला नहच्चू, दोस्तों ये सभी रचनाएं जो हैं तुलसीदास की हैं। और जो कवितावली है, विनय पत्रिका और गीतावली दोस्तों इनकी भाषा जो है ब्रिज भाषा है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। रामचरितमानस तो किस भाषा में है? तो अवधी में, अवधी, बांसवाड़ी अवधी। तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं है? राजस्थानी बोली दोस्तों इसमें बुंदेली नहीं होगा, बुंदेली दोस्तों ये पश्चिमी हिंदी में आएगा। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही उत्तर। जयपुरी या ढूंढानी दोस्तों ये पूर्वी राजस्थानी है, ये आपको याद रखना। मेवाती दोस्तों ये उत्तरी है। और मालवी दोस्तों ये हो जाएगा, मालवा दोस्तों जो है ये पश्चिमी हो जाएगा, और मारवाड़ी दोस्तों हो जाएगा दक्षिणी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा बुंदेली दोस्तों नहीं है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, जयपुरी को ही दोस्तों ढूंढानी भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा को कौन सी लिपि में लिखा जाता है? दोस्तों बिल्कुल आसान है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा देवनागरी लिपि है हिंदी की, तो ये आपको सीधे सीधे याद रखना है। अगला प्रश्न है, पंजाबी की दोस्तों गुरु, गुरुमुखी लिपि है। अगला प्रश्न है, भाषा के तीन रूप होते हैं। दोस्तों कौन कौन से तीन रूप होते हैं भाषा के, वो अब यहाँ पर आपको बताना है। तो भाषा दोस्तों सबसे पहले दृश्य दोस्तों कतई नहीं, पहले दोस्तों आएगा मौखिक, मौखिक, मौखिक के बाद दोस्तों होगा लिखित, तो मौखिक के बाद दोस्तों श्रव्य नहीं, तो दो ऑप्शन तो हमारे कट गए। मौखिक होगा, फिर उसके बाद लिखित भाषा, उसके बाद दोस्तों मूक तो उसी हो गया, मूक यानी कि दोस्तों साइलेंट, तो मूक भी नहीं, तो मौखिक भाषा, लिखित भाषा और सांकेतिक भाषा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, निम्नांकित में से कौन सी विशेषता देवनागरी लिपि में नहीं है? इसमें जैसा उच्चारण होता है वैसा ही लिखा जाता है। दोस्तों बिल्कुल सही बात है, जैसा उच्चारण करेंगे हिंदी में दोस्तों जो बोला जाता है वही लिखा जाता है, तो सिंपल याद रखिए, सही है। इसमें एक ध्वनि के लिए एक ही प्रतीक है, दोस्तों बिल्कुल है, अगर आप देखेंगे तो पूरी वर्णमाला बिल्कुल सही है। इसमें शिरोरेखा का प्रयोग महत्वपूर्ण, बिल्कुल है दोस्तों, सभी शिरोरेखाएं लगी हुई है, देखिए ये भी सही है। विकास की दृष्टि से यह ब्राह्मी एवं खरोष्टी की समकालीन, दोस्तों ऐसा नहीं है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, यहाँ पर दोस्तों आपको अलंकार बताना है, दिए गए वाक्य में प्रयुक्त अलंकार के भेद का चयन करें। ऊंचे घोर मंदिर के अंदर रहन वारी, ऊंचे घोर मंदिर के अंदर रहती रहती। दोस्तों एक घोर यह है, एक घोर यह है, तो ये हो जाएगा यमक, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, हरिपद कोमल कमल से इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? हरिपद कोमल कमल से दोस्तों इसमें अलंकार हो जाएगा उपमा। कमल से कैसे? कमल से, हरिपद कोमल कमल से दोस्तों इसमें उपमा अलंकार हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से संज्ञा का उदाहरण नहीं है। दोस्तों कौन यहां पर संज्ञा का उदाहरण नहीं है? दोस्तों वह जो है ये सर्वनाम है, वह दोस्तों ये है सर्वनाम, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। पटना दोस्तों, पटना जैसे अल्मोड़ा है, पटना हो गया, देहरादून हो गया, दिल्ली हो गया, चमोली, उत्तरकाशी, दोस्तों सभी जो है ये व्यक्तिवाचक संज्ञा में आएंगे। मानव दोस्तों सारी इसमें जो है पूरी दोस्तों मानव जाति आ जाएगी, पूरी मानव दोस्तों जातिवाचक संज्ञा हो जाएगी, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वह। अगला प्रश्न है, लेखक व वक्ता किस पुरुष के अंतर्गत आते हैं? ये यहां पर आपको बताना, लेखक और वक्ता। तो उपरोक्त तो सभी दोस्तों ऐसा तो होगा नहीं, अब व्याकरण दोस्तों कुछ नियम है उसके, ऐसा नहीं कि वो सभी हो जाएगा, ऐसा भी नहीं है। वो लेखक व वक्ता दोस्तों ये किसमें आते हैं? ये दोस्तों आते हैं उत्तम पुरुष में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, लंका का राजा रावण बहुत विद्वान था। दोस्तों इसे आपने कई बार पढ़ा होगा। लंका का राजा रावण बहुत विद्वान था, इस वाक्य में रेखांकित अंश। दोस्तों कहाँ का राजा? लंका का राजा। दोस्तों यहाँ पर रावण की बात हुई दोस्तों, ये हो जाएगा संज्ञा पदबंध, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न दोस्तों, सौ सयाने एक मत। तो यहां पर आपको बताना है इसका अर्थ सौ सयाने एक मत, कुछ निश्चय न कर पाना, ज्यादा चालाक बनना, नहीं नहीं ज्यादा चालाक बनना तो नहीं होगा। सौ सयाने एक मत, अच्छे विचारों में भिन्नता होना, या फिर बुद्धिमानों के विचार एक से होते हैं। दोस्तों बिल्कुल सही है, सौ सयाने हैं और उनका क्या है, एक मत है, यानी कि बुद्धिमानों के दोस्तों जो विचार हैं वो एक से होते हैं। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। दोस्तों अंत तक बने रहिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा ईमान बेचना का अर्थ यहाँ पर आपको बताना है। ईमान बेचना, ऑप्शन दोस्तों आपको पढ़ने हैं वहां पर ऐसे प्रश्नों में, धोखा देना हो सकता है क्या ईमान बेचने का, याराना तोड़ना, गलत काम करना, या फिर अपने कर्तव्य से हट जाना। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ईमान बेचना का अर्थ हो जाएगा यहाँ पर हमारा अपने कर्तव्य से हट जाना। अगला प्रश्न है, तालू में जीभ न लगना, तालू में जीभ न लगना दोस्तों इसका अर्थ बताना है। भूख से तड़पना ऐसा बिल्कुल नहीं है, प्यास से परेशान ऐसा भी नहीं है, स्वाद न मिलना, चुप रहना। दोस्तों कई लोग होते हैं ना, उनकी जो है तालू में जीभ नहीं लगती, यानी कि वो चुप नहीं रहते, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, खून पानी होना का अर्थ दोस्तों यहां पर आपको बताना है। खून पानी होना, पानी का खून में प्रवेश करना, सीधे इस ऑप्शन को आपको काट देना है। कोई असर ना होना, भाई का खून करना ऐसा नहीं, ऐसी गलत बात नहीं। पानी पीते ही खून की उल्टी करना कतई नहीं। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा खून पानी होना, कोई असर न होना, ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों जरूरी नहीं है कि जो आपने पढ़ा है वही परीक्षा में आएगा, लेकिन दोस्तों आपने प्रैक्टिस की है अच्छी और आपने जो भी आज तक पढ़ा है दोस्तों प्रश्न जैसा भी आए लेकिन उसे आप सॉल्व वहां पर कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, घर का जोगी जोगड़ा आन गांव का सिद्ध, इसका अर्थ आपको बताना है। घर का जोगी जोगड़ा आन गांव का सिद्ध। घर घर मिट्टी के चूल्हे हैं, घर घर मटियाले चूल्हे हैं, यानी कि दोस्तों सबकी स्थिति एक जैसी, ये तो होगा नहीं। घर की मुर्गी दाल बराबर, अब तो ये तो आपको पता ही है। घर का भेदी लंका ढाए, तो ये भी दोस्तों नहीं होगा, ये हो जाएगा घर के ज्ञानी को सम्मान नहीं। क्योंकि दोस्तों जो भी आप देखते हैं जो उसके घर वाले होते हैं, कोई दोस्तों जैसे ज्ञानी है तो या कुछ भी चीज़ें हैं, कोई अच्छा कर रहा है जो भी है, तो उसके दोस्तों जो आसपास वाले होते हैं वो उतना इज्जत नहीं करते, लेकिन जितना बाहर वाले करते हैं।
तो ये हो जाएगा दोस्तों घर का जोगी जोगड़ा आन गांव का सिद्ध, घर के ज्ञानी को सम्मान नहीं, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता। वाह वाह, जल्दी से आपको बताना है अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता का अर्थ है एक चना किसी काम का नहीं। दोस्तों ये ऑप्शन सीधे हटा दीजिए। एक चना शक्तिहीन होता है, ये भी मजा नहीं आ रहा इसमें भी। अकेला व्यक्ति शक्तिशाली नहीं होता, या फिर एक चने से भूख नहीं मिटती। क्या बात हो रही है, खैर भूख तो नहीं मिटेगी लेकिन ये सही नहीं है। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता, यानी कि अकेला व्यक्ति जो है शक्तिशाली नहीं होता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा चौथ का चंदा होना। अब यहाँ पर आपको बताना चौथ का चंदा होना, किसी के लिए अशुभ होना, किसी के लिए शुभ होना, चौथ में चंदा वसूल करना नहीं, चौथ का चांद सुंदर होता है ऐसा भी नहीं। अब दोस्तों इन दो ऑप्शन में है, अब चौथ का चंदा होना शुभ होगा या अशुभ होना होगा, जल्दी से बताइए दोस्तों। इसका सही उत्तर हो जाएगा चौथ का चंदा होना, यानी कि किसी के लिए शुभ होना, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, इति इति शब्द युग्म का सही विकल्प चुनिए। इति इति, दोस्तों ये देखिए ये इति जो है और ये इति, तो इनका दोस्तों अर्थ आपको बताना है। कोई ना कोई दोस्तों आपको जरूर आता होगा। इति दोस्तों इति श्री और श्री गणेश, ये आपने दोस्तों इति श्री और क्या पढ़ा है, श्री गणेश पढ़ा है ना। इति श्री का दोस्तों विलोम क्या होगा, श्री गणेश। श्री गणेश करना यानी कि और इति श्री, श्री गणेश यानी कि शुभारंभ और इति श्री यानी कि समाप्ति। तो ये दोस्तों जो इति है इसका हो जाएगा समाप्ति, एक ही ऑप्शन में है, ज्यादा ऑप्शन को देखने की जरूरत नहीं है। और जो ये वाला इति है दोस्तों इसका हो जाएगा बाधा, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है सकल और सकल, दोस्तों इनका अर्थ यहां पर आपको बताना है। कला और कृति, संपूर्ण और अंश, सन और संवत कतई नहीं, सबल और निर्बल दोस्तों ये भी नहीं। जो ये वाला दोस्तों जो सकल है ना, ये ऑप्शन, ये जो यहाँ पर है इसका हो जाएगा अंश, और ये जो सकल है इसका हो जाएगा संपूर्ण। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, उत्तर और पश्चिम के बीच की दिशा दोस्तों क्या कहेंगे? आग्नेय दोस्तों, आग्नेय तो नहीं कहेंगे, आग्नेय चट्टान दोस्तों ये तो नहीं कहेंगे। तो यहां पर आपको बताना है उत्तर और पश्चिम के बीच की दिशा। दोस्तों उत्तर पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, उत्तर दोस्तों ये है और पश्चिम दोस्तों ये है, इसके दोस्तों जो बीच की दिशा है दोस्तों इसे क्या कहेंगे? इसे दोस्तों कहेंगे वायव्य। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका हमारा बिल्कुल सही उत्तर, तो ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, अनुशासनात्मक कार्रवाई की प्रक्रिया के फलस्वरूप पद से नीचे उतरना, इसे दोस्तों क्या कहेंगे? पद, पदोन्नति दोस्तों अब नीचे उतर रहे हैं दोस्तों, पदोन्नति थोड़ी ना हो रही है। पदावधि, पदावधि कितनी है, पदोन्नति नहीं दोस्तों, ये जाएगा पदान्वति। ऑप्शन नंबर डी, अनुशासनात्मक कार्रवाई की प्रक्रिया के फलस्वरूप पद से नीचे उतरना दोस्तों उसे कहते हैं पदान्वति, ऑप्शन नंबर डी।
अगला प्रश्न है, प्रश्न या प्रश्न नहीं है, पत्र या प्रश्नादि के उत्तर की अपेक्षा करने वाला दोस्तों उसे कहते हैं उत्तरापेक्षी। उत्तरापेक्षी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। दोस्तों आगे बढ़े उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है दोस्तों जल्दी से यहाँ पर लाइक कर दीजिए और बने रहेगा अंत तक। तो अगला प्रश्न है, निश्चित रूप से घटित होने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। निश्चित रूप से घटित होने वाला दोस्तों उसे कहेंगे हम भावितव्य। ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सही उत्तर। भावी दोस्तों नहीं, भावी नहीं होगा, भावितव्य होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, गोद लिया हुआ पुत्र। दोस्तों जो गोद लिया हुआ पुत्र होता है उसे कहते हैं दत्तक पुत्र। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। दोस्तों डी नहीं बी है, तो दत्तक हो जाएगा इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी। दंपत्ति यानी कि दोस्तों पति पत्नी का जोड़ा हो जाएगा दंपत्ति। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, इनमें से एक शब्द देवता का पर्याय है। देवता, देवता को दोस्तों कहा जाता है विबुध। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, जल का पर्यायवाची नहीं है। जल का दोस्तों पर्यायवाची पई है, बिल्कुल है, अंब है, आब है दोस्तों जो भव है, ये दोस्तों जल का पर्यायवाची कतई नहीं है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक शब्द शंकर का पर्यायवाची नहीं है? त्रिलोचन बिल्कुल है, गंगाधराय गंगाधरा दोस्तों बिल्कुल है, ललाटाक्ष दोस्तों ये भी है, ससधर दोस्तों नहीं है। ससधर दोस्तों किसका पर्यायवाची है ये आप बताइए कमेंट बॉक्स में। ससधर हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, चटिका का तद्भव क्या है? चटिका, चटिका दोस्तों चक्र, चटक, चींटी या फिर चिड़िया। अब दोस्तों ये आपने सोचा भी नहीं होगा बहुत से अभ्यर्थियों ने कि इसका अर्थ दोस्तों इसका तद्भव क्या होगा। चटिका का दोस्तों ये हो जाएगा चिड़िया। जिन्होंने पढ़ा है उन्हें तो आ रहा होगा, लेकिन जिन्होंने नहीं पढ़ा है तो चटिका का कहीं ने क्या क्या कर दिया होगा, चटक कर दिया होगा। लेकिन दोस्तों आपको नहीं करना है, चटिका का हो जाएगा चिड़िया, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, प्रयोग के आधार पर शब्द के भेद होते हैं। जल्दी से यहां पर आपको बताना है, प्रयोग के आधार पर दोस्तों शब्द के भेद होते हैं दो, बोले तो ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक शब्द यहां पर आपको बताना है विदेशी भाषा का नहीं है। कमीज बिल्कुल है, गमला और दोस्तों ये सभी विदेशी शब्द हैं, बूंद दोस्तों नहीं है, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, जमादार स्रोत के आधार पर किस वर्ग का शब्द है? जमादार दोस्तों, जमादार आपको बताना है कहां से हमने लिया है, जमा और दार दोस्तों ये हो जाएगा संकर शब्द है, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, पंकज शब्द निम्न में से किससे संबंधित है? दोस्तों पंकज हो जाएगा योग रूढ़, पंकज, जलज, लंबोदर, दोस्तों ये सब योग रूढ़ शब्द हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, लाश किस, लाश शब्द किस मूल भाषा का शब्द है, ये आप पर आपको बताना है। लाश दोस्तों कहाँ का है? ये है दोस्तों तुर्की का। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सही उत्तर दोस्तों। जो लाश है ये दोस्तों तुर्की भाषा का शब्द है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है, ये यहाँ पर आपको बताना है। ओझा दोस्तों जो ओझा है उन्हें उपाध्याय बिल्कुल है। केला का तत्सम दोस्तों क्या होगा? कदली होगा, बिल्कुल है। ओझा दोस्तों पहले ओझा, अब दोस्तों उन्हें कहा जाता है उपाध्याय, बिल्कुल सही है। पसीना का दोस्तों परवी चिन्ह है, बिल्कुल है। कपास और करपट, तो करपट तो दोस्तों कपड़ा का होता है, कपास का नहीं, तो ये हो जाएगा option number B, option number B होगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्न में से तद्भव शब्द कौन सा है? दोस्तों तद्भव अश्रु दोस्तों ये बिल्कुल ये हो जाएगा हमारा तत्सम संस्कृत के समान है। ग्राम दोस्तों ग्राम का गांव होगा। सूर्य दोस्तों ये भी यहाँ पर हो जाएगा क्या? तत्सम। इसका सही उत्तर हो जाएगा माथा दोस्तों जो है ये हो जाएगा तद्भव शब्द। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद हैं? जबरदस्त दोस्तों प्रश्न है, कई बार हम इस प्रश्न को देख चुके हैं। उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद हैं दोस्तों? ये हैं चार, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, अतएव शब्द में कौन सी संधि है? दोस्तों पहला प्रश्न यही है कि इसमें कौन संधि है। यहाँ पर दोस्तों संधि विच्छेद आपको करना है। संधि दोस्तों पहले दे, देख लेते हैं, अति नहीं आएगा, अत अति तो ये तो बिल्कुल नहीं, ये हो जाएगा दोस्तों अतः धन ए, दोस्तों विसर्ग यहाँ पर आ गया तो विसर्ग संधि इसमें हो जाएगी। अगला प्रश्न है, शयन, नयन, गायन दोस्तों ये सभी के सभी अयादि स्वर संधि के उदाहरण है, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, सदा धन एव, सदैव में कौन सी संधि? दोस्तों दो मात्रा दिख रही है, सीधे सीधे वृद्धि संधि आगे बढ़ते हैं। जहां पर भी दोस्तों आपको दो मात्रा इस तरह से दिखाई दे, 99% दोस्तों वहां पर आप वृद्धि संधि टिक कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से स्वर संधि को पहचानिए। उत धन ज्वल, उज्ज्वल, कौन संधि? व्यंजन संधि। दिक् धन दर्शन, दिक् धन दर्शन हलंत रहेगा, दिक् धन दर्शन दोस्तों ये व्यंजन संधि। सत धन गति, सत धन गति दोस्तों ये हो जाएगा, ये भी व्यंजन संधि है, तो ये हो जाएगा पुस्तक धन आलय दोस्तों दीर्घ संधि है। कितना आसान। अगला प्रश्न है, उद्यान का शुद्ध वर्ण विच्छेद है। दोस्तों जरूरी नहीं है वहां पर उद्यान का आए, दक्ष का आ सकता है, कोई भी दोस्तों वर्ण आयोग ले सकता है, लेकिन दोस्तों ये आप हर चीज तो याद नहीं कर सकते कि इसमें अ यहाँ पर लेना है, आ लेना है। आपको दोस्तों ये पहचानना आना चाहिए, बस कोई शब्द आए दुनिया का आप सही कर सकते हैं। तो उद्यान, उद्यान दोस्तों देखिए यहाँ पर एक हलंत नहीं है, एक ऑप्शन हमारा गया, ऑप्शन से दोस्तों हम यहाँ पर इसको हटाएंगे। उद्यान दोस्तों देखिए नौ में भी यहाँ पर हलंत नहीं लगा है, ये गया।
अब दोस्तों यहाँ पर उद्यान, देखिए दोस्तों यहाँ पर अ है, आ होना चाहिए था ना, उद्या, आ आएगा तो अ नहीं है। दोस्तों देखिए ऑप्शन से इतने आसानी से दोस्तों आप सही उत्तर पर पहुंच सकते हैं, अपने आप ही दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर। दोस्तों आप ज़्यादा देखने की जरूरत नहीं है, इसका सही उत्तर यही है ऑप्शन नंबर सी। इसी तरह से दोस्तों आपको यहाँ पर हटाना है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, स्वर संधि कितने प्रकार की होती है दोस्तों? पांच प्रकार की होती है, भली भांति आप सभी को याद है, मुझे पता है। अगला प्रश्न है, कई बार हम देख चुके हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध है। दोस्तों विराट बिल्कुल है, विराट हलंत रहेगा, मूल्यवान बिल्कुल है, भगवान, भगवान बिल्कुल सही है, भगवान, भगवान तो भगवान सही है दोस्तों। ये हो जाएगा शोषक यहाँ पर गलत है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है। अब इसमें दोस्तों शुद्ध है, परिश्रम दोस्तों गलत लिखा है, पड़ोसी दोस्तों दो मात्रा कहाँ से आ जाएंगी, गलत है, परिसर दोस्तों हलंत रहेगा, ये भी गलत है, ये हो जाएगा दोस्तों परिमार्जित हो जाएगा इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, बुढ़ापा आ गया है, बुढ़ापा दोस्तों पुल्लिंग शब्द है और बुढ़ापा दौर्बल्य का सूचक है दोस्तों, यहाँ पर आपको बताना है, वर्तनी इसको इसकी बतानी। देखिए दोस्तों ऑप्शन नंबर ए गलत हो जाएगा इस तरह से, ये दौर्बलई ये भी सही नहीं है। अब दौर्बल्ली या ऑप्शन सी या डी, दोस्तों ये डी वाला जो है ये भी गलत है, ये हो जाएगा दौर्बल्य, इस तरह से हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, मानव मात्र को गीता के महात्म्य से परिचित होना अनिवार्य है। अब इसमें भी बहुत से बच्चे गलती करेंगे। महात्म्य की दोस्तों वर्तनी आपको बतानी, महात्म्य, जिन्होंने ऑप्शन नंबर सी सोचा है उनके लिए जोरदार तालियां, लेकिन उनका बिल्कुल यहां पर गलत हो गया है, ये होगा नहीं दोस्तों, ये जो मौ मौ दोस्तों नहीं आएगा, यहां पर माँ ही आएगा, ये गलत है, ऑप्शन ए भी जाएगा। महात्म्य दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B, option number B इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अंत तक बने रहेगा, अभी तक आपने लाइक नहीं किया है जल्दी से दोस्तों कर दीजिए वीडियो को लाइक। अगला प्रश्न है, किसी कठिन शब्द के अर्थ को स्पष्ट करने के लिए किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? दोस्तों वहां पर लगाते हैं हम कोष्टक चिन्ह लगाते हैं, कोष्टक चिन्ह, प्रश्नवाचक नहीं, निर्देशक हट जाएगा, ये हो जाएगा कोष्टक। अगला प्रश्न है, संयोजक चिन्ह, दोस्तों संयोजक चिन्ह ये यहाँ पर दिया हुआ है, इस तरह का चिन्ह है संयोजक, तो इसको किस अन्य नाम से जाना जाता है दोस्तों? इसे जाना जाता है सामासिक चिन्ह के नाम से। दोस्तों जैसे माता पिता, दोस्तों मैंने यहाँ पर लिखा माता पिता, दोस्तों जो बीच में आया ना, यही दोस्तों जो चिन्ह है यही है संयोजक चिन्ह, और इसी का नाम क्या है? संयोजक चिन्ह भी इसी का नाम है। अगला प्रश्न है, समानाधिकरण शब्दों के मध्य में किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? दोस्तों वहां पर आप लगाएंगे अल्प विराम, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, भूल सुधारने अथवा शब्द में किसी त्रुटि को सही दिखाने के लिए किस कोष्टक का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों ये, ये वाला कोष्टक आप लगाएंगे, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, ये दोस्तों आपने कई बार इसे पढ़ा होगा और कई बार हम इस प्रश्न की प्रैक्टिस भी कर चुके हैं पहले। जहां वाक्य की गति अंतिम रूप ले ले, विचार के तार टूट जाए, वहां किस चिन्ह का प्रयोग होता है? दोस्तों वहां होता है पूर्ण विराम, क्योंकि दोस्तों वहां वाक्य के तार दोस्तों विचार के तार जो है टूट जाए दोस्तों, वहां पर वाक्य जो है हमारा पूर्ण हो चुका है तो पूर्ण विराम वहां पर हम लगा देते हैं, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, जिन ध्वनियों की गणना न स्वर में की जाती है और न ही व्यंजन में की जाती है दोस्तों उसे कहते हैं हम अंग और अह, इसे दोस्तों हम कहते हैं अयोगवाह, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, सभी महाप्राण वर्णों वाला समूह। दोस्तों महाप्राण यानी कि दो चार, दो चार चौ दोस्तों ये देखिए ये नहीं आएगा, पहले पर अल्पप्राण है, दो दोस्तों अल्पप्राण है, और यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ख छ ठ। दोस्तों ये सभी के सभी जो है क ख, ख दूसरे पर, च छ दूसरे पर, ट ठ दूसरे पर, ये हो जाएगा दोस्तों महाप्राण, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, स्र एक संयुक्त व्यंजन है, इसमें किन दो वर्णों को सम्मिलित किया गया है? दोस्तों जो संयुक्त व्यंजन है इसमें दोस्तों हमने लिया है, ये वाला सौ नहीं आएगा, ये वाला सौ नहीं आएगा, ये आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। स्र और र को दोस्तों इसमें लिया, यहाँ पर हलंत रहेगा सौ के यहाँ पर, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, दो व्यंजन जब एक साथ मिलते हैं तो क्या कहलाते हैं? दोस्तों दो व्यंजन हमने यहाँ पर मिलाए, सौ और रो, दोस्तों ये हमने मिलाया, ये बन गया ये वाला स्रो, ये दोस्तों क्या कहलाए? संयुक्त व्यंजन कहलाए। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? दो व्यंजन जब एक साथ मिलते हैं तो ये दोस्तों संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, चौ वर्ग ध्वनियां किस वर्ग में आती हैं? दोस्तों चौ हो जाएगा तालु, तालु कहाँ गया? ऑप्शन नंबर सी में। अगला प्रश्न है, जिनकी ध्वनि केवल मुख से निकलती है, जिनकी ध्वनि केवल मुख से निकलती है दोस्तों वे हैं निरनुनासिक स्वर, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, हिंदी भाषा में कितने व्यंजन है? दोस्तों कई बार हम देख चुके हैं कितने व्यंजन है दोस्तों, तैंतीस व्यंजन है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, स्त्रीलिंग शब्द अलग कीजिए, तो यहां पर आपको बताना है स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है। उसने हमला कर दिया, हमला दोस्तों क्या है? पुल्लिंग है। हवाला दिया दोस्तों, हवाला पुल्लिंग है। हुल्लास दोस्तों ये भी पुल्लिंग है। उसने ऐसी हरकत की, तो हरकत दोस्तों कैसा है? स्त्रीलिंग शब्द है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, उस तपस्वी से थे लंबे देवदार दो चार खड़े, क्या बात। उसी तपस्वी से लंबे थे देवदार दो चार खड़े, इसमें दोस्तों अलंकार हो जाएगा प्रतीप, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, और यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है अर्थालंकार कौन सा है। जबरदस्त दोस्तों प्रश्न है, बिल्कुल छपने वाला प्रश्न है। दोस्तों एक एग्जाम में पूछा गया था कि अनुप्रास है, अनुप्रास है। दोस्तों अनुप्रास क्या होगा अभी आपको बताता हूं। अनुप्रास, यमक, श्लेष और वक्रोक्ति, दोस्तों ये सभी के सभी कैसे हैं, शब्दालंकार। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जरूरी नहीं दोस्तों यही प्रश्न आए। वहां पर दोस्तों आ एक एग्जाम में जो जैसा मैंने अभी आपको बताया कि पूछा गया था कि अनुप्रास है, प्रश्न दोस्तों इस तरह से, इस तरह से था, अनुप्रास इस तरह से लिखा था और है, शब्दालंकार, अर्थालंकार, उभयालंकार, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों ये किसमें आएंगे, अनुप्रास हो गया, यमक हो गया, श्लेष हो गया, वक्रोक्ति, दोस्तों ये आएंगे शब्दालंकार में। और यहाँ पर पूछा गया अर्थालंकार है, ये हो जाए दोस्तों रूपक, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग सरकारी स्तर पर अधिकतर भारतीय गजटों में प्रकाशित सरकारी नियम, आदेश, अधिकार और नियुक्तियों की सूचना के प्रसंग में होता है? दोस्तों इसे कहते हैं अधिसूचना। जबरदस्त प्रश्न है, आ सकता है इसी तरह से परिभाषा, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, जब कोई सरकारी पत्र, कार्यालय ज्ञापन या ज्ञापन एक साथ अनेक प्रेषितों को भेजा जा रहा हो तो दोस्तों उसे कहेंगे परिपत्र कहेंगे। एक से अधिक को दोस्तों एक ही साथ भेजा जा रहा हो तो उसे कहेंगे हम परिपत्र। अगला प्रश्न है, अधिसूचना का प्रयोग किस क्षेत्र में नहीं किया जाता? दोस्तों अधिसूचना का प्रयोग आदेश में बिल्कुल है, अधिकार में होगा, नियम में होगा, तो कर्तव्य दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पत्र की विशेषता नहीं है? दोस्तों प्रेषक होता है, संक्षिप्तता उसमें होनी चाहिए, क्रमबद्धता होनी चाहिए, बिल्कुल सही है। विनयशीलता दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, कौन सा पत्र औपचारिक पत्र नहीं है? औपचारिक पत्र के अंतर्गत दोस्तों नहीं आता है, ये यहाँ पर आपको बताना है। औपचारिक में दोस्तों यहाँ पर परिपत्र आएगा, ये तो आएगा ही आएगा। अनुस्मारक दोस्तों, अनुस्मारक दोस्तों जो होते हैं रिमाइंडर पत्र, यानी कि जो याद दिलाने के लिए भेजे जाते हैं, बिल्कुल है। और अधिसूचना दोस्तों बिल्कुल है। तो वैयक्तिक पत्र दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, जबरदस्त प्रश्न है, कई बार आता है परीक्षाओं में। हिंदी का पहला समाचार पत्र कब और कहां से प्रकाशित हुआ? हिंदी का पहला समाचार पत्र कब और कहां से प्रकाशित हुआ? दोस्तों ये हुआ था कलकत्ता से हुआ था 1826 में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, इंडियन प्रेस की स्थापना कब हुई थी? दोस्तों ये हुई थी अठारह सौ चौरासी में, याद रखिएगा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इंडियन प्रेस की स्थापना हुई थी अठारह सौ चौरासी में। अगला प्रश्न है, महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा सरस्वती के संपादक कब नियुक्त हुए? दोस्तों सरस्वती पत्रिका महावीर प्रसाद द्विवेदी इसके संपादक कब बने? दोस्तों ये बने थे 1903 में, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में श्रेष्ठ कार्य करने पर दिया जाता है? दोस्तों ये दिया जाता है साहित्य में, साहित्य, ऑप्शन नंबर डी। सिनेमा में नहीं, वहां तो दादा साहब फाल्के सब चलेंगे। अगला प्रश्न है, वर्ष उन्नीस सौ बयासी में इनमें से किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? दोस्तों ये मिला था महादेवी वर्मा को यामा के लिए, कई बार हम देख चुके हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा हिंदी साहित्य का काल विभाजन नहीं है? दोस्तों आप आसानी से, अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तब भी दोस्तों आप पहुंच जाएंगे। भक्ति काल दोस्तों कई बार आप सुनते हैं, भक्ति काल, रीति काल आपने पढ़ा, आधुनिक काल, तो संयुक्त काल दोस्तों ये नहीं होगा, नहीं, ना ही आपने पढ़ा होगा ना ही सुना होगा, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से दोस्तों कर दीजिए वीडियो को लाइक। अगला प्रश्न है, सूरदास के गुरु कौन थे? दोस्तों हमने अभी कुछ दिन पहले ही देखा था, सूरदास के दोस्तों गुरु कौन थे? ये थे दोस्तों वल्लभाचार्य। रामानंद दोस्तों किसके गुरु थे? कबीर के गुरु थे। नरहरि दास दोस्तों किसके गुरु थे? तुलसीदास के। तो सभी आपको याद रखना है। और मीराबाई के दोस्तों गुरु कौन थे? संत रैदास, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को क्या कहते हैं? ये यहाँ पर आपको बताना है। व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम को दोस्तों संज्ञा कहते हैं, संज्ञा। और संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को दोस्तों हम कहते हैं सर्वनाम। बिल्कुल आसान है। अगला प्रश्न है, माँ का लड़का कहाँ गया? उद्देश्य का विस्तार भेद लिखिए। माँ का लड़का दोस्तों संबंध है ना, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल है। अगला प्रश्न है, दूध शब्द, दूध दही दोस्तों ये द्रव्यवाचक में आएंगे, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, धातु पर ता प्रत्यय, धातु पर प्रत्यय जोड़कर वर्तमान काल कृदंत बनते दोस्तों इसमें जोड़ते हैं ता, ऑप्शन नंबर ए ता। अगला प्रश्न है, संविधान के अनुच्छेद 344 ए के अनुपालन में भारत के राष्ट्रपति ने 7 जून 1955 को राजभाषा आयोग का गठन किया था। दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा की उत्तराधिकारिणी देवनागरी दोस्तों लिपि है, तो हिंदी दोस्तों संस्कृत भाषा की उत्तराधिकारिणी है, तो ये आपको बिल्कुल मोहजबानी याद रखना है। अगला प्रश्न है, एक आंख से देखना मुहावरे का अर्थ है, आंख मारना, ना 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 ना, कतई नहीं, कतई नहीं, ये नहीं होगा। एक नेत्रधारी नहीं, काम होना, काम होना, एक आंख से देखना, तो क्या एक आंख से देखेंगे तो काम नहीं, नहीं, ये भी कुछ अटपटा है। सबको बराबर समझना तो एक आंख से देखना यानी कि सबको बराबर समझना। अगला प्रश्न है, अब यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है नीचे दिए गए शब्दों में से सही शब्द। दोस्तों आपकी होली, दिवाली, सभी दोस्तों जो भी त्यौहार हैं वो आपके दोस्तों जिस दिन आपका रिजल्ट आएगा उस दिन दोस्तों होने वाले हैं। अब यहाँ पर आपको बताना है त्यौहार आप किस तरह से लिखेंगे। डी वाला दोस्तों गलत है, ये त्यो, ये दोस्तों ये तो कतई गलत है, ये तो दो ऑप्शन हमारे हट गए। त्योहार ये हर हो गया, फिर ये भी गलत हो जाएगा। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए। तो ये तो हर वैसे हर हो गया है, तो ये भी हर, ये भी हर, ये त्यों दोस्तों ये गलत हो गया, तो ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, घृणा स्पद का संधि विच्छेद होगा। दोस्तों घृणा स्पद तो कतई नहीं, घृणा दोस्तों विसर्ग तो है नहीं, विसर्ग संधि है ही नहीं, तो कहाँ से घृणा धन पद नहीं, घृणा धन स्पद आस्पद, घृणा धन आस्पद दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, शब्दालंकार के कुल कितने भेद हैं? जबरदस्त दोस्तों प्रश्न है, शब्दालंकार के कुल कितने भेद हैं दोस्तों? सात भेद हैं, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, बिल्कुल छपेगा एग्जाम में। अगला प्रश्न है, पास किस शब्द का तत्सम रूप है? प्यास का कतई नहीं, पहर नहीं, पोखर का नहीं दोस्तों, पास हो जाएगा फंदा, फंदा पास, फंदा पास, ये आपको याद रखना। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, शाखा मृग शब्द का पर्यायवाची है, तोता, बानर, भौरा या फिर हिरण। दोस्तों ये हमारा आखिरी प्रश्न है और इसका सही उत्तर आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में।